Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Yes, we are live now. This is Shivani Singh from Examination. हम डिस्कस करेंगे CTET को टारगेट करते हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हमारी CTET की क्लासेस आपकी CDP में, ठीक है, और CDP का जो है हमारा यहाँ पर सेकंड लेसन आज होने वाला है। और सेकंड लेसन जो है आपका वो है बाल विकास के सिद्धांत। इसके क्या कौन कौन से सिद्धांत है, है ना, उन सिद्धांत में क्या क्या बताया गया है, है ना, क्या हमारे अकॉर्डिंग इसमें होता है, क्या नहीं होता है, कैसे कैसे हमारा जो विकास है, जो एक बालक का विकास होता है वो कैसे कैसे होता है, कैसे कैसे परिपक्व होता है, कितने सिद्धांत से आगे बढ़ता है, क्या होता है क्या नहीं होता है। तो ये सारे आपके जो डाउट्स हैं, ये सारे जो हमारे एक्सप्लेनेशन हैं, ये सारे जो हमारे डिस्कशन है, इन सबको हम अच्छे से इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और लास्ट में याद रखना है, बिल्कुल इस लाइन को आप भूलना नहीं है। लास्ट में जो है आपके यहाँ पर टेस्ट सीरीज भी होने वाली है, तो बिल्कुल उस टेस्ट सीरीज को देना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि पहले तो आपको मैं क्वेश्चन कराऊंगी, फिर पहले तो सॉरी मैं आपको थ्योरी कराऊंगी, फिर बाद में इसी थ्योरी के बेस पर सारे क्वेश्चन कराऊंगी। मैक्सिमम देखती हूँ कि आपने कितनी बेटर तरीके से यहाँ पर इसको समझा है। ओके, सो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखो जो हमारा टॉपिक है वो है सेकंड, ठीक है। देखो बिल्कुल अच्छे से समझना है, बस रटना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ ओनली समझेंगे, समझ कर ही यहाँ पर हमें करना है। देखो जो बाल विकास है, बाल विकास सबसे पहले बाल विकास ये क्या होता है। देखो बाल विकास की जो धारणा है वो समय के साथ में किसी व्यक्ति में हुए गुणात्मक और परिमाणात्मक परिवर्तन की उस व्यक्ति का विकास कहा जाता है। पहले तो हम देख सकते हैं जो बालक का विकास है, ठीक है, जो बालक का विकास अपने टाइम के अकॉर्डिंग चलता है बच्चा, वो जो है गुणात्मक और परिमाणात्मक दोनों होता है, ठीक है। और जो हमारी वृद्धि होती है वो सिर्फ ओनली हमारी क्या होती है, परिमाण, सिर्फ हम उसको माप सकते हैं, ठीक है, उसमें हम क्वालिटीज़ नहीं देख सकते। तो जो हमारी विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, वो गुणात्मक और परिमाणा परिमाणात्मक इन दोनों ही परिवर्तनों की जो एक आपका यहाँ पर निकलता है, ठीक है, वो ही आपका विकास होता है, ठीक है। तो भैया ये है देखो बाल विकास की अवधारणा। अब यहाँ पर हम थोड़े पॉइंट्स हैं जो कि अच्छे से इसको देखेंगे, समझेंगे कि कौन-कौन से हमारे अकॉर्डिंग राइट है। ओके, अब फिर यहाँ पे पॉइंट्स है कि विकास के निम्न आयाम। देखो विकास के यहाँ पे डेवलपमेंट के काफ़ी ज़्यादा आयाम होते हैं अपने आप में। कौन कौन से हैं? सबसे पहले है फिजिकल डेवलपमेंट, फिर है सोसाइटी डेवलपमेंट, फिर है यहाँ पर आपका कॉग्निटिव डेवलपमेंट, फिर है लैंग्वेज डेवलपमेंट, फिर है यहाँ पर हमारा मेंटलिटी डेवलपमेंट, यानी कि शारीरिक विकास, सामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, भाषाई विकास, मानसिक विकास, ठीक है, और यहाँ पर और भी हो सकते हैं। क्लियर है? तो ये जो है डेवलपमेंट के आयाम होते हैं, यानी कि आपका फिजिकल कैसे हो रहा है, यानी आप फिजिकल में कितना यहाँ पर ग्रो कर पा रहे हैं स्थायी रूप से, ठीक है, और आपकी सोसाइटी लेवल, सोसाइटी लेवल में आपका डेवलप कितना हुआ है, आप कितने कॉग्निटिव है, कितनी अक्षमता के अकॉर्डिंग आप सोच सकते हैं, आपकी लैंग्वेज कैसी है, लैंग्वेज में डेवलप है कि नहीं है, आपकी जो मेंटालिटी है यहाँ पर वो किस टाइप की है। तो ये सारे आपके विकास के आयाम होते हैं।
फिर नेक्स्ट हमारा पॉइंट है कि निरंतरता का सिद्धांत। देखो ये पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट्स आपका मैक्सिमम एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। तो ये है हमारा निरंतरता का सिद्धांत, यानी कि ये क्या होता है। देखो एक जो शिशु होता है वो माँ के गर्भ से, ठीक है, ये प्रक्रिया प्रारंभ होती है और मृत्यु पर्यंत तक चलती है। यानी कि जब बच्चा अपनी माँ के गर्भ से पैदा होता है तो पैदा होने के बाद में, ठीक है, वो जो है उसके जब वो गर्भ में होता है तब से ही उसका विकास डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है और ये जो है जब तक चलता है जब तक कि उसकी डेथ नहीं हो जाती। सिंपल सा फंडा है कि ये जो है माँ के गर्भ से स्टार्ट होकर और आपका मृत्यु तक चलता है। तो यही होता है हमारा निरंतरता का सिद्धांत। ये क्वेश्चन बच्चे मैक्सिमम पूछा जाता है। आगे फिर नेक्स्ट है कि विकास क्रम की एक रूपता। देखो विकास जो होता है सब में अलग अलग होता है, लेकिन ये अपने क्रम में एक रूपता के अकॉर्डिंग चलता है। देखो कैसे, मैं बिल्कुल आपको एग्जाम के अकॉर्डिंग समझाऊंगी, ठीक है, सॉरी एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग। अब देखो जो विकास क्रम की एक रूपता है, विकास की जो गति होती है वो एक जैसी न होकर पर्याप्त व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाती है। यानी कि सभी में जो डेवलप होता है वो इक्वल नहीं होता है, सबका अलग अलग होता है, है ना। जैसे कि आप घर में कितने भाई बहन हैं तो आप में सब में आप में अलग डेवलपमेंट है, आपकी आपकी जो सिस्टर है उसमें अलग है, आपके जो ब्रो है उसमें अलग है, जो आपके पेरेंट्स हैं उनमें अलग अलग होता है यहाँ पे डेवलपमेंट। तो सब में अलग अलग प्रकार से देखा जाता है, लेकिन सब में क्या चलता है, एक क्रम के अकॉर्डिंग चलता है। जैसे कि यहाँ पर देखो, जैसे एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग, जैसे कि मनुष्य के सभी बालकों की जो वृद्धि होती है वो सिर की ओर प्रारंभ होती है। अब देखो जैसे ही सारे ही बालकों का जन्म होता है, बर्थ होता है, तो सब बालकों का जब बर्थ होता है तो उसकी जो ग्रो होती है, वृद्धि होती है, वो सिर की ओर होती है बच्चा, वो पैर की ओर नहीं होती, वो सिर की ओर होती है। क्लियर है? तो ये क्या है, ये विकास क्रम की एक रूपता में है, यानी कि सभी बच्चों में ये सेम डिज़ाइन से होगा। क्लियर है? आगे फिर देखते हैं नेक्स्ट है, ये भी आपका जो पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। नेक्स्ट फिर पॉइंट है कि वृद्धि और विकास की दर एक सी नहीं रहती। जो हमारा ग्रोथ है यहाँ पर और जो हमारा डेवलपमेंट है उसकी जो दर होती है बच्चा वो एक सी नहीं रहती है। देखो इसमें क्या डिफरेंस होता है मैं आपको अच्छे से समझाती हूँ। आपने शैशवावस्था में दे, देखा होगा, शैशवावस्था के शुरू के वर्षों में तो ये गति कुछ स्थिर होती है। जब देखो जो हमारी ग्रोथ होती है और जो हमारा जो हमारा डेवलपमेंट होता है, जब हमारा बर्थ होता है बच्चे, जब हम अपनी किस स्टेज में होते हैं, शैशवावस्था की स्टेज में, यानी कि जीरो से टू की स्टेज में जब हम यहाँ पर होते हैं बच्चा, तो तब हमारे अंदर जो ये होती है इसकी डेवलपमेंट की जो प्रक्रिया होती है यह काफ़ी फास्ट चलती है। लेकिन जब ये बाल्यावस्था के अकॉर्डिंग कुछ अंत तक आती है तो ये धीरे धीरे कम हो जाती है, लेकिन फिर से ये किशोर अवस्था के अकॉर्डिंग आती है तो तीव्र हो जाती है, लेकिन बाद में ये कम उतार चढ़ाव इनमें चलता रहता है। तो देखो जो वृद्धि और विकास है इसकी दर कभी भी एक समान नहीं चलती। ये क्या है बच्चा, आपकी उतार चढ़ाव के अकॉर्डिंग अपने निरंतर प्रक्रिया के अकॉर्डिंग, ठीक है, चलती रहती है। क्लियर है? तो इसमें आपको यहाँ पर देखना है कि जो ग्रो है और डेवलपमेंट है, ठीक है, ये हमारी एक सी नहीं रहती है, ये क्या होती है, बदलती रहती है। और जो हमारा डेवलपमेंट होता है कभी तीव्र होता है, कभी कम होता है, कभी तीव्र होता है, कभी कम होता है, तो इस टाइप से ये ग्रो करता है।
आगे फिर पॉइंट है कि विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। बच्चा जो आपका डेवलपमेंट होता है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। ये पॉइंट्स आपका एग्जाम में स्पेशल से पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। देखो जैसे कि आपका, देखो जैसे कि बालक है, बालक पहले अपनी इंद्रियों के माध्यम से अनुकरण करके सीखता है और बाद में वही बच्चा मूर्त और अमूर्त चीज़ों में विभेद करने लगता है। देखो पहले तो वो बच्चा क्या करेगा, जैसे उसने बर्त लिया वो अपनी माँ की उंगली पकड़कर, जैसे भी पहले घुटने के बल पर फिर उंगली पकड़कर फिर खुद से खड़ा होकर चलना सीखेगा। तो पहले क्या किया उसने, जनरल से क्या है वो अब यहाँ पर विशिष्ट की ओर चल रहा है, यानी कि सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ रहा है। तो बच्चा पहले अपने इंद्रियों के माध्यम से, जो फाइव इंद्रियाँ होती है इसके माध्यम से जो भी उसको बताता है उसको अनुकरण करता है अपनी माँ को, है ना, या फिर सबसे पहले तो बच्चा अपने परिवार में ही अपने जो उनकी मदर होती है उसको देखते हुए सारी चीज़ों को अनुकरण करता है। जैसे जैसे वो आ, मतलब वहाँ पर आ, जैसा भी वो बिहेवियर करते हैं उसको वो सीखता है अपने इंद्रियों के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगर बच्चे को भूख लगी है तो वो रोकर रोता है और रोकर चिल्लाता है, तो फिर उसकी माँ को पता चल जाता है कि हाँ बच्चे को भूख लगी है तो इसको दूध देना है, ठीक है। तो ये सारी प्रक्रिया बच्चा किसके अकॉर्डिंग, अपनी इंद्रियों के अकॉर्डिंग करता है, ठीक है। और फिर बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो फिर वो मूर्त से अमूर्त चीज़ों की ओर फिर बड़ा डेवलप हो जाता है, काफ़ी इंटेलिजेंस हो जाता है, काफ़ी प्रतिभाशाली हो जाता है। तो यही कहा गया है कि जो हमारा डेवलपमेंट होता है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है, ठीक है। आगे फिर नेक्स्ट पॉइंट है कि विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है या फिर नहीं। ये क्वेश्चन मैक्सिमम आपको कंफ्यूज कर सकता है। एक बालक की जो अपनी वृद्धि होती है और जो उसका डेवलपमेंट होता है, ठीक है, उसकी गति को ध्यान में रखकर भविष्यवाणी की जा सकती है। बिल्कुल देखो जैसा बच्चा आ, मतलब किसी बच्चे का हमने मतलब कि कुछ भी यहाँ पर, जैसे छोटा बच्चा है, छोटा शिशु है, ठीक है, हमने उसका बॉडी का कोई भी पार्ट चेक किया, उस पार्ट को चेक करके हम बता सकते हैं कि बच्चे कितनी ग्रो होगी, बच्चे में कितना डेवलप होगा, बच्चे का माइंड प्रोसेस भी देख के जान सकते हैं कि बच्चा कहाँ तक पहुँच सकता है, ठीक है। एक जो फैमिली होती है, एक फैमिली में जो मदर होती है उसमें इतनी कैपेसिटी होती है कि वो बच्चे की भविष्यवाणी कर सकती है बच्चा, ओके। तो यहाँ पर ये भविष्यवाणी डेवलपमेंट की की जा सकती है। नेक्स्ट भी पॉइंट है कि विकास लंबित न होकर वर्तुलाकार होता है। ये पॉइंट्स आपका समझने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बच्चा ये जो आपका वह एक सी गति से सीधे चल आ, सीधा चलकर विकास को प्राप्त नहीं करता, बल्कि अपने विकास को परिपक्व व स्थायी बनाते हुए वर्तुलाकार आकृति की तरह बढ़ता है। यहाँ पर बताया गया है कि विकास जो होता है वो सिर्फ ओनली सीधा नहीं होता कि हाँ विकास चल गया तो बस सीधा ही जाएगा, नहीं, ऐसे नहीं होता। मैंने आपको बताया है कि विकास कभी कम कभी ज़्यादा, तो अपनी परिपक्व के अकॉर्डिंग स्थायी रूप से बनते हुए बनते हुए बनते हुए ये वर्तुलाकार आकृति की तरह यहाँ पर आगे बढ़ता है, ओके। ये क्वेश्चन भी आता है कि विकास जो होता है वो आपका लंबवत होता है या फिर वर्तुलाकार होता है। तो विकास जो होता है वो वर्तुलाकार होता है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि बाल विकास को प्रभावित करने वाले जो हमारे आंतरिक कारक है कौन कौन से हैं। तो बाल विकास को प्रभावित करने वाले आंतरिक कारक है वंशानुक्रम कारक है, शारीरिक है, संवेगात्मक इमोशंस है, है ना, और यहाँ पर सोसाइटी, प्रकृति है और इंटेलिजेंस है। देखो जो वंशानुक्रम कारक होता है, है ना, जो हमारी हेरिडिटी होती है, तो हेरिडिटी बच्चा हमारा आंतरिक कारक है बाल विकास का, यानी कि जैसे ही उसके पेरेंट्स के अकॉर्डिंग उसकी वंशगति होती है तो इस टाइप्स का ही बच्चा यहाँ पर वंशानुक्रम करेगा, ठीक है। और उसका फिजिकल ग्रो भी अपना एक क्या है, आंतरिक प्रभाव है, ठीक है। एक और जो बच्चे में इमोशंस होते हैं वो भी अपने आंतरिक होते हैं। अब हम थोड़ा ही ना बताएंगे उसको कि हाँ आपको इस टाइप से इमोशन करना है, वहाँ चीज़ों पर वहाँ ऐसे फील करना है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं, वो खुद से ही जागरूक होगा। फिर एक सामाजिक जो प्रकृति होती है, जो एक सोसाइटी लेवल होता है, ठीक है, बच्चे का, तो वो भी मतलब कि खुद से ही बनाता है। वो देखता है कि हाँ मेरे को सोसाइटी में ने-, नेचुरल तरीके से कहाँ तक और कैसे जाना है, ठीक है। और जो बच्चे की बुद्धि होती है, जो इंटेलिजेंस होती है, वो अपनी बुद्धि के तर्क के अकॉर्डिंग ही बड़ा होता है और फिर यहाँ पर जान अपनी जो भी मतलब स्थायी रूप से अपने अकॉर्डिंग अपने में डेवलप करता है, तो वो भी जो उसकी इंटेलिजेंस होती है बच्चा, वो भी आंतरिक कारक होती है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ इसके पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं कि बाल विकास को प्रभावित करने वाले कुछ बाह्य कारक भी होते हैं। देखो बालक के जो डेवलपमेंट होता है उसको बाहर की जो चीज़ें होती हैं वो भी बहुत प्रभावित करती है। जैसे कि हमारा जीवन की घटना, जैसे कि हमने जो हमारी पूरी जीवन की जितनी भी घटना होती है वो बाह्य कारक होता है, है ना, कि हमने अपने पूरे जीवन में क्या किया है, कैसे कैसे हमने इसको फेस किया है, है ना, कहाँ पर कितनी प्रॉब्लम्स आई है, कहाँ पर प्रॉब्लम्स को फेस किया है, कहाँ पर क्या वर्क किया है, तो ये पूरी जीवन की जो एक घटना होती है ये बच्चा हमारी बाह्य कारक के अकॉर्डिंग आती है। फिर हमारा भौतिक वातावरण, जैसे कि हमारा पूरा यहाँ पर हवा वायु, सॉरी जैसा हमारा यहाँ पर हवा है, जैसा कि हम मतलब कि अपने भौतिक को देखते हैं कि किस टाइप का है, ठंडा है, गर्म है, या फिर कैसे हम इसमें फील कर सकते हैं, कैसे हमारे इसमें रहन सहन होता है, कैसे पालन पोषण होता है, तो ये भी सारी चीज़ें आपकी भौतिक वातावरण के अकॉर्डिंग घटित होती है। और एक हमारा आता है सामाजिक आर्थिक स्थिति, ठीक है बच्चा। तो जो हमारी सामाजिक आर्थिक स्थिति, यानी कि किसी की सामाजिक आर्थिक स्थिति कमज़ोर होती है, किसी की बड़ी ही सुरुली, बड़ी ही बेटर होती है, ठीक है। तो ये सारे जो रीज़न होते हैं ये हमारे बाह्य कारक होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण परिभाषा। एक महत्वपूर्ण परिभाषा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है क्रो एंड क्रो के अकॉर्डिंग। देखो जो क्रो एंड क्रो है ये क्या कहते हैं, क्रो एंड क्रो कहते हैं कि जो बाल मनोविज्ञान है वो एक वैज्ञानिक अध्ययन है जिसमें कि बालक के जन्म के पूर्व काल से लेकर उसकी किशोर अवस्था तक का अध्ययन किया जा सकता है। यानी कि जो बालक का मनोविज्ञान है वो एक वैज्ञानिक अध्ययन है, वो एक टेक्निकल अध्ययन है यहाँ पर। और बच्चा इसमें जो है बालक जन्म से यानी कि बर्थ के पूर्व काल से लेकर, ठीक है, अपने एडोलोसेंस तक का अध्ययन इसमें किया जा सकता है। क्लियर है? तो ये कहा है क्रो एंड क्रो ने। ओके, सो ये थी आपकी यहाँ पर थ्योरी। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि थ्योरी के बाद में आपसे क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाली हूँ। देखती हूँ कि आपने इस थ्योरी में कितना पढ़ा है, कितने अच्छे से अंडरस्टैंड किया है, क्या आपको समझ आया है, क्या नहीं आया है। तो अब हम लगाते हैं लास्ट में अपनी टेस्ट सीरीज, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज में जितने मैंने आपको यहाँ पर थ्योरी कराई है तो उस थ्योरी के बेस पे सारे क्वेश्चन है। अब देखती हूँ कि उस थ्योरी के अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन को कैसे फेस करते हैं। अब जैसा फर्स्ट क्वेश्चन है कि विकास के आयाम होते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था विकास के आयाम कौन-कौन से होते हैं। तो इसमें आपका आता है फिजिकल डेवलपमेंट, आता है आपका इसमें कॉग्निटिव डेवलपमेंट, एक इसमें आता है आपका मेंटली डेवलपमेंट, एक फिर आता है यहाँ पर आपका उपयुक्त सभी, यानी कि ये सारे ही। तो बच्चा जो आपके विकास के आयाम होते हैं वो सारे होते हैं, यानी कि शारीरिक भी, संज्ञानात्मक भी, मानसिक भी, यानी कि उपयुक्त सभी। अब फिर नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन है वो है कि विकास की दर चलती है कैसे, एकीकरण की ओर या फिर निरंतरता की ओर या फिर प्रतिस्पर्धा की ओर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मैंने आपको बताया था कि बच्चा जो विकास की दर होती है वो बिल्कुल निरंतरता की ओर आगे बढ़ती है, जन्म से स्टार्ट होती है माँ के गर्भ से ही और आपके मृत्यु दर तक चलती है। फिर है विकास कैसे चलता है, विशिष्ट से सामान्य की ओर या फिर सामान्य से विशिष्ट की ओर या फिर अमूर्त से मूर्त की ओर या फिर ये सारे ही ऑप्शंस आपके करेक्ट हैं। तो बच्चा जो विकास है, विकास चलता है यहाँ पर सामान्य से विशिष्ट को मैंने बताया है कि पहले बच्चा अनुकरण करके सीखता है, बाद में चीज़ों को अच्छे से फेस खुद करना जानता है। नेक्स्ट है फिर क्या विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है? नहीं, बिल्कुल नहीं, हाँ, कोई नहीं। मैंने आपको बताया है कि विकास की भविष्यवाणी की जा सकती है, तो बिल्कुल यहाँ पर यस हमारा आंसर होगा। फिर नेक्स्ट है कि विकास को प्रभावित करने वाले आंतरिक कारक कौन सा है? तो विकास को जो प्रभावित करने वाले आंतरिक कारक है उनमें से आपको चूज़ करना है, जो मैंने आपको भी बताया है कि जीवन की घटना है या फिर भौतिक वातावरण है या फिर वंशानुगत कारक है या फिर सोसाइटी आर्थिक लेवल है। तो विकास को प्रभावित करने वाले आंतरिक कारक यहाँ पर होंगे कौन सा, वो है वंशानुक्रम कारक, क्योंकि जो जीवन की घटना है वो हमारा बाह्य कारक के अकॉर्डिंग आता है, जो हमारा भौतिक डेवलपमेंट है वो भी हमारा यहाँ पर बाह्य के अकॉर्डिंग आता है, और जो हमारी सोसाइटी आर्थिक लेवल है वो भी हमारी जो है यहाँ पर बाह्य के अकॉर्डिंग आती है, लेकिन जो आंतरिक कारक है बच्चा वो वंशानुगत कारक के अकॉर्डिंग आती है, ठीक है। सो ये थे आपके यहाँ पर क्वेश्चंस। और सो आप मेरे को जो है नीचे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपकी जो टेस्ट सीरीज आपने लगाई है इसमें आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं, क्योंकि ये सारी पहले मैंने थ्योरी कराई आपको और फिर थ्योरी के बेस पे सारे क्वेश्चंस कराए, सारे थ्योरी में है तो बिल्कुल बहुत ईजी क्वेश्चंस थे। और कल हम जो है इस चैप्टर के यहाँ पे सारे क्वेश्चंस मैं आपको करा दूंगी लेसन टू के, है ना। लेसन टू यानी कि बाल विकास के सिद्धांत, इसके सारे जो भी एम सी क्यूज़ आपके बनने वाले हैं वो मैं आपको इस वीडियो में करा दूंगी। सो आप इस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फिर चलते हैं भैया नेक्स्ट वीडियो में। देखो अब आपको क्या करना है कि हम यहाँ पर डेली वाइज Current Affair भी पढ़ाते हैं, तो आप इसको भी देख सकते हैं, जो ले सकते हैं इसमें भी, ठीक है। सो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए so thanks for watching, keep studying, bye.